जै गुरू चलिए आज का अलोजना टपी के माथमेटिक्स का डेफिनेशन ठाकुर्जी ने कैसे सठीक धंग से डॉक्टर सील शाब को बताये हैं ये कथा सास्त्वत कथा से संग्रूईत है चलिए आज का टपीक शुरू करते हैं सर्ण 1966 की बात है डक्टर बेद्यनाथ सील गनित के अध्यापक बीद्यासगर कलेज सीवडी पस्चिम बंगल स्रीशी ठाकुर का दर्सन करने आये है उनके ही बीभाग के सहकर्मी स्रीशी ठाकुर के दिखिजते है जाजन के प्रसंग में बोले थे कि स्रीशी ठाकुर अनुकुल चंद्र बर्तमाद अवतार पूरुस है वे ही जीवन आदर से पूरुसोत हमें वे प्रतेक ब्यक्ति के विशिष्टा अनुजाई प्रेरना प्रदन करते हैं उनकी दिख्षया लेने से अनुराग आता है अनुराग आने पर ब्रुति नियंत्राण होता है यह बात सुनने के बाद डक्टर सील बोले वे आध्यत्मिक बिश्व पर उपदेश दे सकते हैं हमारे गनित के विश्व में क्या सायाता कर सकते हैं यह सुनकर उनके साकर्मी बोले वे भावनी में बोले है सीक एबरिटिंग इन मी मी इज आई डक्टर सील को यह बात विश्व नहीं हुआ वे अपने साकर्मी के बहुत अनुरोत करने पर सिसी ठकूर का दर्स्सन करने देवगर आये सिसी ठकूर बडाल बंगला में उपसिती है डक्टर बेजदनातं सील अपने साकर्मी के साथ सीसी ठकूर के समीब प्रणाब करके बेठे उनके साकर्मी डक्टर शील को कहे आप यदी कुछ पूछना चाहते है तो सिसी ठाकूर से पुछ सकते हैं डर्टर सील सिसी ठाकूर के तथम दर्सन में ही हत्प्रव हो गये थे माथे से पसीना निकलना सुरू हो गया था वे बहुत सास संचे करके पुछे ठाकूर मातमेटिस का डेफिनेशन क्या होगा सिसी ठाकूर डर्टर सील की तरफ साज भव से देखते हुए बोले मेथोडिकल आप्लिकेशन आप मैटरीच मैथमेटिक्स डर्टर सील मैथमेटिक्स का एसा अनोगा डेफिनेशन सुनकर अबाक होगे वे बहुत देर तक चूप रहने के बाद बार-बार उसे दोराते हुए पालनर से बाहर आकर बोले इतना दिन पढ़ने पढ़ाने के बबजूत मातमेटिस का इतना सठीक और साज डेफिनेशन कभी सोच भी नहीं सका था आज का टपिक एही कतम करते है जै गुरू